CRR और SLR दोनों के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या है, इसका लॉजिक क्या है। CRR that is cash reserve ratio and SLR that is statutory liquidity ratio. एक चीज मैं क्लियर कर लेता हूं कि RBI reserve bank of India proper बैंकों की मॉनिटरिंग करता है, प्रॉपर इन पर कंट्रोल करता है। तो ये है हमारा बैंक, ठीक है, एसबीआई, बीओबी, जितने भी बैंक है उन सब के बारे में ये बात हो रही है, ठीक है। तो मान लो ये कि ये हमारा बैंक है, बैंक का हम नाम नहीं लेंगे, ये एक बैंक है। यहाँ पर पर्टिकुलर हम लोग क्या करते हैं, डिपॉजिट पैसा जमा करवाते हैं। तो मान लो ये चुन्नू नाम का लड़का है, इस नाम का, इस लड़के का नाम है दैट इज चुन्नी लाल। ये चुन्नी लाल क्या करता है कि बैंक के अंदर एक लाख रुपया डिपॉजिट करवाता है। कितना रुपया डिपॉजिट करवा रहा है, एक लाख रुपया। और एक लाख रुपए की एफडी फिक्स डिपॉजिट करवाई और बैंक ने इसको गारंटी दे दी कि सात परसेंट हम एक साल का देंगे, मतलब एक लाख पर आपको साल का सात हजार रुपया मिलेगा, ठीक है। आपने कभी ऐसा नहीं सोचा कि जो बैंक के एम्प्लॉय है उनकी सैलरी बैंक कहाँ से देता है, ये पैसा कहाँ से लाता है? तो ये जो हमने एक लाख रुपया यहाँ पर जमा करवाया उस पर सात परसेंट से हमें सात हज़ार रुपये मिलेंगे। तो हम क्या बड़े दिमाग वाले, हम सोचते हैं कि क्यों ना हम एक लाख रुपया किसी को ब्याज पर दे दे। यह है मांगी लाल, ये क्या करते हैं, पैसे मांगने वाले, इनको ब्याज पर पैसों की रिक्वायरमेंट है। तो अगर हम सोचते हैं कि एक लाख रुपये इनको बारह परसेंट दे दे तो बारह हज़ार रुपये ब्याज इंटरेस्ट आ जाएगा, ठीक है। बारह परसेंट से दे देंगे तो बारह हज़ार आ जाएगा, बारह हज़ार में से सात हज़ार यहाँ चुका देंगे तो पाँच हज़ार डायरेक्ट हमें एक लाख पर कमा रहे हैं। करोड़ों का ट्रांजेक्शन होता है तो कितना प्रॉफिट हो जाएगा। तो rbi ने कहा अच्छा बड़े समझदार हो तुम, ऐसे तो तुम सबको पैसे दे दोगे, कल को तुम भाग गए, कल को तुम भाग गए तो ये बंदा तो मेरे से पूछने का है ना कि rbi क्या करूँ मैं, कंप्लेंट डायरेक्ट मेरे पास जाएगी, मैं ही अथॉरिटी हूँ rbi, तो ये डायरेक्ट मेरे ऊपर क्वेश्चन उठाएगा कि अब मैं क्या करूँ, तो मैं तो rbi हूँ तो मैं क्या करूँगा, तो मुझे तो तुम्हारे पर कंट्रोलिंग करनी पड़ेगी ताकि भाग जाओ तो लॉलीपॉप तो चुसा दो दो पाँच हज़ार रुपये दे के एक लाख में से कि हाँ ठीक है वो आ रहे हैं, हम ढूंढ रहे हैं, ये अभी तक पकड़ो। तो बैंक ने इन पर कंट्रोलिंग करना शुरू कर दिया। कैसे? बैंक ने कहा कि आप जो डिपॉजिट जो आपको अमाउंट आ रहा है उसका तीन से पंद्रह परसेंट की रेंज हम डिसाइड करेंगे, उस रेंज का अमाउंट आपको हमारे साथ सेफ रखना पड़ेगा, रिजर्व में रखना पड़ेगा, उस पैसों को आप यूज नहीं कर सकते हो। देखो अब बैंकों की क्या कर लेंगे ये, बैंक के पास एक लाख रुपया आ गया, एक लाख देखने में कितना, लेकिन चार परसेंट तो डायरेक्ट क्या कहा हम CRR cash reserve की फॉर्म में लेंगे, rbi के साथ रखना पड़ेगा, तो फोर परसेंट तो यहाँ चला गया। एक लाख में से चार हजार रुपया तो अपने कहाँ चले गए, that is in form of CRR। और ये किसके साथ रहेगा, RBI reserve bank of India के साथ रहेगा, ठीक है, इसके साथ रिजर्व रखना पड़ेगा। और फिर इसने कहा कि साहब थोड़ा बहुत तो ब्याज दे दो, हम तो सात परसेंट पर दे रहे हैं। बैंक ने, rbi ने कह दिया मैं कुछ नहीं दे रहा हूँ। अच्छा, एक तो मैं सिक्योरिटी दे रहा हूँ, एक तो मैं इतनी गारंटी ले रहा हूँ, ऊपर से मैं तेरे को ब्याज दूँ, कुछ नहीं देने वाला। तो CRR पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है, ध्यान रखना, CRR पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता, बैंकों को कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलता है। तो एक लाख में से चार हजार तक गायब हो गए, अब बच्चे कितने, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। तो हम सोचते हैं कि नाइन्टी सिक्स थाउजेंड तो अब सेफ रह गया, इसको ब्याज पर दे देंगे, थोड़ी ब्याज रेट और बढ़ा देंगे।
rbi ने कहा भाई मजाक है क्या, कल को ठीक है चुन्नी लाल पैसे जमा करवा रहा है, रामलाल का भी पैसा पड़ा है, रामलाल कल को आके बोल दे भैया मेरे को चालीस हज़ार पचास हज़ार रुपये चाहिए, कहाँ से दोगे, आपने तो सारा ब्याज दे दिया। तो भाई पैसे जमा करवा रहा है और बंदा अपने पैसे ना ले पाए, ऐसा कभी हो सकता है कि नहीं होगा। तो उसके लिए आपको एक slr की टर्म आई, that is statutory liquidity ratio. तो बैंक को rbi ने गाइडलाइंस दी, 25 से 40% पहले हुआ करता था, अब इसको लेस देन इक्वल टू 40% कर दिया, ठीक है, 0 से 40%, और ये भी अब 0 से 15% की रेंज कर दी उस हिसाब तक। तो 8% मेरे हिसाब से slr चल रही है, दैट इज 18%, मान लो 18% चल रही है। तो बैंकों को क्या करना पड़ेगा कि जो 1 लाख रुपया अमाउंट आया उसका 18% और रिजर्व रखना पड़ेगा अपने पास, ठीक है, ये कोई rbi के साथ नहीं होगा, अपने पास सेफ रखना पड़ेगा। या तो इन फॉर्म ऑफ कैश रख दो, या इन फॉर्म ऑफ गोल्ड रख दो, या in form of government security, government bond वगैरह होते हैं उनकी फॉर्म में रख दो। अभी तक तीन चीजें ही है, ठीक है, या तो गवर्नमेंट स्कीम्स वगैरह में इन्वेस्ट कर दो, गवर्नमेंट बॉन्ड ले लो, ताकि कभी जरूरत पड़े तो फटाक से आप बेचकर पैसा ले सकते हो, गोल्ड फटाक से बेचकर आप खरीद पैसा ले सकते हो। तो इन फॉर्म में आप रख सकते हो और इन पर आपको 2-3% इंटरेस्ट मिल जाएगा, 2-3% आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा, that is slr, statutory liquidity ratio. दोनों के बीच में डिफरेंस भी समझ में आ गया कि इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, इसमें 2-5% आपको मिल जाएगा, ठीक है, 2-5% मिल जाएगा। तो 1 लाख में से 18% मतलब 18,000 लो, ये और चले गए, समझ रहे हो। तो crr मेरा 1 लाख में गया 4%, slr मेरा गया दैट इज 18%, दोनों को मिलाता हूं तो हो जाता है दैट इज टोटल 22%। मतलब 1 लाख में से 22,000 रुपये तो आपको बैंक को सेफ रखना है, उस पर कोई भी कमाई नहीं करेगा, ठीक है। अपनी आंखों के सामने इतना सारा पैसा है पर कुछ कर नहीं सकते, सिर्फ देख सकते हैं, कितना खतरनाक चीज है। तो अब 22,000 रुपये मैं अगर 1 लाख से घटा देता हूं तो आपके पास 78,000 रुपया बचते हैं। कितने? 78,000। अब 78,000 क्या करेंगे, ये लोगों को ब्याज पर देंगे, इसलिए 7% पर लोगों को एफडी करते हैं, लेकिन बैंक 11 12 13% ब्याज पर देते हैं, जो होम लोन हो गए, एजुकेशन लोन वगैरह हो गए, क्योंकि ओवरऑल इनको अपनी सैलरी भी तो निकालनी है। 7% तो डायरेक्टली उसको देना, 13-14% नहीं रखेगा, 13% रखता है तो तेरह सात इक्यावन कम से कम 9 से 10 हज़ार रुपये आएंगे, 7,000 रुपये इनडायरेक्टली इधर चले गए तो बच्चे 3,000। इस तरीके से ये कमाई करके बैंक का भाड़ा निकालना है, बैंक के एम्प्लॉय की सैलरी देनी है, फिर थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी तो निकालेंगे। तो ये पूरे सिस्टम चलता है, दैट इज crr और slr। आई थिंक आपको बेसिक फंडा क्लियर हो गया होगा। और rbi इतना क्यों करता है, crr slr का झमेला क्यों लेता है? ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए। मान लो अभी crr 4% रख रखी है, लोगों के पास पैसा ज्यादा जाएगा, क्योंकि बैंक है ना, पैसा ज्यादा देगा, 1 लाख में से 4% ही तो गया। अब बैंक को लग रहा है कि लोगों के पास बहुत ज्यादा पैसा आ गया, पैसा ज्यादा आने से आप लोगों के डिमांड बढ़ जाएगी, अरे मेरे पास 15 लाख रुपये है, क्यों ना मैं खर्चा करूंगा, क्यों ना कार लाऊंगा, क्यों ना ऐसी की लाइफ जीऊंगा, तो लोगों के डिमांड बढ़ने लग जाएगी। और डिमांड बढ़ने बढ़ेगी तो उससे चीज़ों की प्राइस में इन्फ्लेशन आ जाएगी, महंगाई बढ़ जाएगी। तो फटाक से बैंक कहेगा भैया crr की रेट बढ़ाओ, 8% कर दो, 15% कर दो। इससे डायरेक्ट फर्क क्या पड़ेगा, जो बैंक ब्याज पर देता, लोन पर पैसा देता, उनकी रेट बढ़ जाएगी, और ज़्यादा लोन, ज़्यादा कोई ब्याज लेगा तो आप पैसे लोगे नहीं लोगे, फिर देखोगे जैसे चल रहा है वैसे चला लेते। तो I think आपको बेसिक फंडा क्लियर हो गया, that is about the CRR and SLR. Thank you so much. Channel को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें।